साथियों, व्यापार और उद्योग के लिए सबसे पहली जरूरत है infrastructure. आज Odisha में हजारों किलोमीटर के नेशनल हाईवेज बन रहे हैं, कोस्टल हाईवेज बन रहे हैं, जो कि पोर्ट्स को कनेक्ट करेंगे। सैकड़ों किलोमीटर नई रेल लाइंस पिछले 6-7 सालों में बिछाई गई है। सारा सागरमाला प्रोजेक्ट पर भी हजारों करोड़ रुपए खर्च किए जा रहे हैं। infrastructure के बाद अगला महत्वपूर्ण घटक है उद्योग। इस दिशा में उद्योगों, कंपनियों को प्रोत्साहित करने के लिए काम हो रहा है। ऑयल और गैस में जुड़ी कितनी व्यापक संभावनाएं Odisha में मौजूद है, उनके लिए भी हजारों करोड़ का निवेश किया गया है। ऑयल रिफाइनरीज हो, एथेनॉल बायो रिफाइनरीज हो, इनके नए नए प्लांट्स आज Odisha में लग रहे हैं। इसी तरह स्टील इंडस्ट्रीज की व्यापक संभावनाओं को भी आकार दिया जा रहा है। हजारों करोड़ का निवेश Odisha में किया गया है। Odisha के पास समुद्री संसाधनों से समृद्धि के अपार अवसर भी हैं। देश का प्रयास है कि ब्लू रिवॉल्यूशन के जरिए ये संसाधन Odisha की प्रगति का आधार बने, यहाँ के मछुआरों, किसानों का जीवन स्तर बेहतर हो। साथियों, आने वाले समय में इन व्यापक संभावनाओं के लिए स्किल की भी बहुत बड़ी जरूरत है। Odisha के युवाओं को इस विकास का ज्यादा से ज्यादा लाभ मिले, इसके लिए IIT Bhubaneswar, IISER Berhampur, Indian Institute of Skill जैसे संस्थानों की नींव रखी गई है। इसी साल जनवरी में मुझे Odisha में आईआईएम संबलपुर के शिलान्यास का सौभाग्य भी मिला था। ये संस्थान आने वाले सालों में Odisha के भविष्य का निर्माण करेंगे, विकास को नई गति देंगे।